respiratory system का next organ है trachea तो trachea जो होती है वो आपका larynx के साथ में जूटती है उपर की तरह और निचे की तरह trachea जो है वो आपका दो भागु में विबक्त हो जाती है और दो ट्यूब का निर्मान करती है तो जो trachea होती है वो flexible होता है यानि लचिली ट्यूब होती है Mobile होती है यानि meek move करते है आपका और साथ में extend करते है यानि यह शुरू होती है Layering से और आपका into the media's genome जो media's genome आपका space होता है उसके अंदर आपका उपस्तीत होता है तो media's genome space जो है वो थोड़ा से cavity के अंदर जो जगह है उसका media's genome space कर रहे है जिसके अंदर बिबिन जो आपका थोरा से किरिया कि जो अंग वोते हैं। वह आपका उपस्तित होते हैं। विद्धार इस सेल्स होते हैं गोबलेट सेल्स आपका मिकोस आपका बनाने वाली स्लेश मा बनाने वाली कोशी कहीं होते हैं और इसके मिकोसा जो है वह आपका सीलेटेड एपिथिलियम और इसके उपर अस्तर जो उपस्तित होता है वह सीलेटेड एपिथिलियम का उपस्तित होता है सब्सक्राइब थी इन 12 आपको सप्राइब को सब्सक्राइब एंगutetल समूध मसल्ज मजाए खाफ्सए आदे अधुमाहम के सब्सक्राइब के लेंग информ मिको सब्सक्राइब उन 7 रूछ 14 मिभक ढाइब ही 85 इसलिये उत वह की यहावा को आपका क्या गारतीया आपका carry करती है लेरिंग से आपका नीचे की दरा उसके बाद हैं जो ट्रेक्या के अंदर जो C-shape rings होती है उनके संक्या 16 से 20 होती है जो hyaline cartilage की बनी होती है किर्कोर्ड cartilage से ट्रेक्या आपका स्टार्ट होती है और इसके अबाद ट्रेक्या थोरा से आपका 5 जो वर्टिब्राप उसके लेवल तक आपका उपस्तित होती है लगबद 12 cm लंबी ट्यूब होती है जिसके मत्य भी आपका भाग के अंदर यानि सब मिकोसा के अंदर आपका रिंग है उपस्तित है इसके बाहर की तरफ यह आपका एडवेंस यह उपस्तित है उसके बाद है यह यलो कलर का आपका सब मिकोसा लेर है और सब मिकोसा के बाद में आपका मिकोसा आपका लेर उपस्तित होता है यह ट्रेक्या की लूमेन है यानि गुआ है जहां से आपका air आपका प्रवेश करते हैं यह और यह जो सब म्यक्रूस होता है उसके अंदर ग्लैंट होती थे रहती है जो आपका म्युक्ष जोब बनी होती है उसके बाद में देखते हैं आपका कंडेक्टिंग जोन तो आके रही आप meth ही लिपक पर ंतर ड़ल जो शमोंड की ब्लूटラ मकृस करिना का वहां पर ट्रेक्या खतम हो जाती है दो बढ़ जाती है राइट और लेफ भॉक दूर जाती है उनको अट्राइबरी आपका ब्रॉंकाई वह बॉलते हैं और यह जो प्राइमरी भॉक करें यह एक आपका राइट में प्रवेस्ट करता है दूसरा आपका लेट लंग में जो हाइ लंग आपका रीजन होता हए छ्छित्र होता है लंग का यानकि आपका गड्डे की जैसे स्वरंचना होती है आपका लंस के आंत्रिक बाग माग के ओपर जिसको हाइलं के दौ़ारा राइट यहां पर आपका वार्म होती है यह लेक्ति अंदर किसी नहीं होते हैं और साथ में आपका सेचूरेटेट विद दा वाटर वेपर, यहां कि इसके अंदर आपका वाटर का कंटेंट उपस्तित होता है और जो ब्रॉंक्ाइइ होते हैं वह आपका लंग्स में पर्वेश करके आपका और Chief हो जाते हैं कि इसके अंदर आपका compos आपका सेकंडरी आपका इंदर पक्राइमरी ब्र senza चाहते हैं उसके बाद है इस्के बाद है वह थारुसरी आपका इंदर आकड़िवीड होते हैं ट क्या है यह более है okay हमीने स्इशनागて हैं यह करें वह को निर्मान करते हैं इतार इस प्र वार्णकियों है 친 में कि निचे के आपका घंच होगा है तो इसके जो ब्रांची जोते हैं और आपका बढ़ती है profound और यह जो आपका branch होते हैं इनका जब नीचे के तरफ आपका branching होगा तो diameter तो कम होता जाता है इस साथ में पार पार भीती है उसके अंदर भी आपका बदलाव होते जाते हैं तो आपका विति के अंदर संचनात्मक चेंजेज होते जाते हैं तो जो cartilage होते हैं उसका जो support होता है वो कम होता जाता है epithelium जो होती है उसके अंदर आपका change होते हैं तो pseudo-stratified जो epithelium है वो आपका बदल जाते हैं इन विबिन आपका tubes के अंदर जो आपका मसल्स होते हैं, smooth muscles, उनका जो मत्रह है, amount है, वो आपका बढ़ती जाती है, तो आपका cartilage कम होती जाती है, epithelium में change होते है, smooth muscles जो है, वो आपका बढ़ती जाएगी, साथ में जो ब्रोंकियोल्स होते हैं, तो ब्रोंकियोल्स आपका cuboidal epithelium उपस्तित होती है, pseudo stratified साथ में कुल्स 22 इसाथ में ब्रोंक्यों नहीं के वीर आपका हो जाता हे लेवल के उपर जाक To be तो फिरेतिश की जॉन आप इसको क्राप की दिए तो उत兩ा की होतीफ हुते हैं आतार Sa servi दैनल। न Irish सेंट्र हें। यह दर नहीं को स्वाविन को आप्का किसको होते हैं लोटाइक है। तो आपका जो लंग्स होते हैं उनके अंदर लगबग 300 million अलवलाई आपका उपस्तित होती है और जो लंग्स का अधिक्तर volume आईतन आपका बनाती है और यह आपका गैस जो है उसके आदास परदान करने के आपका surface है छितर है आपका तो गैसे का जो आदान परदान होता है व आफके आगे विश्ंता है रेस्पिरेटरी ब्रॉंक्यूल्स है मोनाते है जोtी है उपस्तित होती है लंक्स के तो यह बन ही आ जो आए किसमें कुल रहे है जिसके बंजन आ को कि में पस्टीट होती है आपका यह अगे जाकर आगे चार्ग qneud α मारे आपका उ लेल्यलि जो हैं ओजन ऊपस्तित होती है अपका यह आत्रीयम मंही आ इसके इंदर आपका है अल्वलाई जो जो जुडी रहते साथ में रेस्पिरेटरी मेंबरेन नहीं होती है तो उसको अपका एयर ब्लड बिक्रय जो बनी होती है तो पंड शुपिल्ज का नहीं सब्सक्राई गाइं रहते हएं आपका बेस्मेंट मेंबरेन जुडो है train आपका एक प्रकम लेमिना के दोरा तो बेसिल लेमिना जो है वो अलवलर केपिलरी वाल की जो आप वाल से उनका आपका जोड करके रखती है और आपका एर बलड बेरियर का आपका निर्मान करती है इसका आर्थ यह हुआ कि जो आपका बलड है वो तो आपका केपिलरी में रहेगा और जो एर ह और ब्लड वेशल्स से अपका एलवलाई के अंदर प्रवेश्ट करती है, तो यह ब्लड के लिए तो एक बेरियर है, प्रणतु एर के लिए आपका ओर आने- जाने देती है, ऐलवलर वाल्स जो है, उनकी तरफ से आपका कौन पार्टिसपेट करता है इस बेरियर के अंदर, तो अलкивलयर आपका जो BTI उसकी तरफ से सिंगल लेयर होती है, आपका टाइप 1 एपिथिलियल सेल्स के वह इसके अंदर उपस्तित होती हैं अल्वलाई से आपका blood vessels में और blood vessels से carbon dioxide अल्वलाई के अंदर आपका परवेश करती है साथ में ये जो आपका layer है आपका enzyme को secret करती है जिसको angiotensin converting enzyme बोलते है ace enzyme बोलते है जो हमारे स्रीर के अंदर blood pressure है उसको नेंदरन करने की mechanism है जिसमें आपका भाग लेता है और साथ में आपका type 2 cells जो होते है वो भी उपस्तित होते है अल्वलाई के वाल के अंदर जो surfactant को आपका क्या करती है secret करती है और ये जो surfactant होते है वो आपका जो lungs है उनका अपका tension प्रस्तना उसको बनाते है और जो अल्वलाई होते है लंग्स होते है उनका आपका कॉलेप्स नहीं होने देते है तो surfactant आपका उपस्तित होते है और जो type 1 जो cells होते है वो epithelial cells है जिनके द्वारा division की परकिरिया होते है और साथ में जो enzyme होते है इसको आपका श्रावीत करते है और type 2 cells जो है वो surfactant बनाते है उसके बाद में आपका जो अल्वलाई होते है वो आपका लास्टिक फाइबर से आपका गिरी रहते है और आपका contents open pores याईन के आपका इनके अंदर कुछ छिद्रा आपका उपस्तित होते है जिनके दिवरा पास की जो अल्वलाई है उससे आपका जूड़ी रहते है और एर का जो प्रेशर है उसको लंग्स के अंदर एक समान आपका बनाए रखते है जो macrophages होते हैं वो कोसी का इनके अंदर उपस्तित होते है जो आपका surface जो होते है अल्वलाई की उसका आपका sterile रखते है याँ कि यहां पर किसी भी परकारी के जिवानों वगरह आपका पाई जाते हैं तो उनको यह macrophages अंगल्फ करके अंदर लेकर के उनका नस्ट करने का कारिये करते हैं अल्वलाई की जो आपका यह दिश रंचना देखें तो उनमें elastic fibers हैं जो आपका इनको कॉलेप्स होने से बचाते हैं अल्वलाई के अंदर आपका open pores होते हैं जिनके द्वारा यह पास के अल्वलाई से आपका connect होती है और air का जो pressure होता है उसको lungs में एक्समान बनाई रखती है macrophages पाई जाते हैं बेक्टिरिया आप micro organism का आपका नस्ट करती हैं उसके बाद है यह respiratory membrane आपका दिखाया गया है तो देखें एल्वलाई जो है उस एल्वलाई के चारू तरफ आपका क्या उपस्तित होती है आपका blood vessels आपका blood के पिलरीज आपका उपस्तित होती है तो यह yellow color के दिखाया गया है यह तो इल्वलाई के लेवल के उपस्तित होता है अल्वलाई के चारू तरफ आपका smooth muscles उपस्तित नहीं होता है तो अल्वलाई के सरंचना के अंदर हम लोग क्या कह सकते हैं कि elastic आपका fibers उपस्तित होते हैं और साथ में अल्वलाई की बिक्ति होती है और उसके चारू तरफ आपका blood के पिलरीज का network जो है वो उपस्तित होत क Murray left, बिजफ होते हैं तो 50% चौनेक्टेड रचता हम उपस्तितित A तार क किलेड़ नहीं क्या है जब गैसे हैं और आपका उम्काद का आपका । ऐस नहीं में रिखते हैं तो यह epithelial आपका cells होते हैं यह macrophages को सिखाए हैं जो आप जो विबेन प्रकार के जुआनों वगरे हैं उनको आपका नस्ट करते हैं यह blood capillaries दिखाई गए हैं जो आपका blood को लेके आते हैं तो यह epithelial cells आपका उपस्तित होते हैं और जो oxygen है वो simple diffusion के दोवरा आपका blood capillaries के अंदर आपका प्रवेस करके RBC के साथ में आपका जूट जाता है तो आपका यहां पे जो आपका उपस्तित होते हैं को सिखाएं अलवलस के साइड से वो सापका सिख्यमस आपका epithelial cells होते हैं type 1 cells होते हैं यह आपका अलवलर epithelial दिखाया गया है उसके बाद में यह आपका यहां पे basement membrane आपका उपस्तित हैं और इनके बीच में यह जो आपका basement membrane आपका उपस्तित हैं तो यहां पे अलवलर epithelial and capillary endothelial इन दोनों को जोड़के रखती है basement membrane और यह आपका तीनों मिलकर कि आपका किसका निर्मान करते हैं respiratory membrane का निर्मान करते हैं जिसके दोरा जैसे जो हैं उनका आदान परदान होता है तो फ्रेंट्स हमारा जो वीडियो है वो पसंद आया हो तो आपका like करें साथ में comment दें friends और जो आपका हमारा जो channel है उसको आपका subscribe नहीं किया है तो फिर से subscribe करें अपने जो friends and nursing के जो आपका competition exams की तयारी कर रहे हैं उनको हमारा वीडियो देखने के लिए recommend करें हमारे वीडियो उनके साथ में share करें friends इसी परकार से आप और भी respiratory system के जो दूसरे वीडियो जो हम upload करें उनको आप देखते रहेगा और साथ में हमारे जो वेबसाइट है उसको आपका visit करके जो वीबियन आपके competition exams के जो questions हैं उनको आप solve कीजिए और आप जो exam है उसके अंदर आपका success हालिस hustle करें all the best friends